हमारे घर में ऐसी बहुत सारी छोटी मोटी प्लास्टिक की बोतल पड़ी रहती है जिसका हम कुछ ना कुछ यूज़ करते हैं, पर आज मैं आपके लिए इसके कुछ ऐसे अलग अलग यूज़ लेके आई हूँ जो कि आपने इससे पहले कभी भी देखे नहीं होंगे। इससे आपका झाड़ू पोछे का झंझट खत्म हो जाएगा, घंटों के काम मिनटों में होंगे, ढेर सारे पैसों की बचत भी होगी। बस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो होने वाला है। और पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। और यहाँ पे प्लास्टिक बोतल का पहला यूज़ है। यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की मैंने प्लास्टिक बोतल ली है। इसे हमें ऊपर से और नीचे से कट करना है। बीच वाला हिस्सा हमें नहीं चाहिए, ये दोनों हिस्से हम निकालेंगे कुछ इस तरीके से और ये बहुत ही आराम से एक दूसरे में फिट हो जाते हैं। इससे आप छोटी बड़ी बॉटल से कंटेनर बना सकते हो, जो कि आप रंगोली या बहुत सारी ऐसी चीज़ें रखने के लिए यूज़ कर सकते हो, जो कि आपके घर में अलग से आपको कंटेनर खरीदने की ज़रूरत पड़ती है। तो देख सकते हो हॉस्टल लाइफ हो, किराए का घर हो या फिर ट्रैवलिंग में आपको ये बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। ज़रूर ट्राई कीजिए और ढेर सारे पैसों की बचत कीजिए। और यहाँ पर हमारा अगला प्लास्टिक बोतल का यूज़ है। इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ की बॉटल ली है। आप थोड़ी इससे बड़ी वाली बॉटल लीजिए इस साइज़ की और यहाँ से इसे कट कर लीजिए। अब देखिए ये जो टूल है ना, आप एक बार बना के रखोगे आपके ढेर सारे पैसों की बचत करेगा। कई बार हमारा सिंक ब्लॉक हो जाता है जिससे कि बैड स्मेल आने लगती है और हमारा बर्तन का काम बिल्कुल रुक जाता है। इससे प्लम्बर बुलाने से ठीक करवाना मतलब बहुत ज़्यादा खर्चा और टाइम वेस्ट हो जाता है, पर इसे ठीक करवाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसके लिए आप बॉटल का यूज़ कीजिए जिससे कि आप देखोगे कितना भी आपका जो सिंक है वो पुराना ब्लॉक पड़ा हो वो बहुत ही आराम से ठीक हो जाएगा और इसमें से बैड स्मेल भी नहीं आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और आप ये वीडियो किस गाँव से या शहर से देख रहे हो मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ पहुँचा मुझे पता चल सके। ये है प्लास्टिक बोतल का कमाल। और यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्लास्टिक बोतल का यूज़ है। इसके लिए देखिए प्लास्टिक बोतल का सिर्फ ऊपर वाला हिस्सा यहाँ पे हमें चाहिए। आप यहाँ पे कोई भी बॉटल ले सकते हो, छोटी बड़ी कोल्ड ड्रिंक की। तो यहाँ पे ये वाला हिस्सा हमें कट करके लेना है और इससे आपका तो घर ऑर्गेनाइज होने ही वाला है और ट्रैवलिंग में भी आपको काम आएगा। साथ ही में अगर आप बैचलर लाइफ में हो या फिर हॉस्टल में रहते हो, किराए का घर है, ज़्यादा सामान नहीं रखना चाहते, तो इसके लिए तो आप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा, क्योंकि हमारे घर में कितने भी कंटेनर हो, कोई भी जार हो, बहुत कम पड़ जाते हैं। उसके लिए हम पॉलीथीन में बहुत सारी चीज़ें रखते हैं, जिससे कि आप देखना इसे निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है। तो इसके लिए आप इस तरीके से प्लास्टिक बोतल का यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आपका घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा, प्लास्टिक बोतल का रीयूज़ होगा और इसमें से कोई भी चीज़ आप बहुत ही आराम से इसमें रख पाओगे और निकाल भी पाओगे। तो देखिए किस तरीके से बहुत ही अच्छे से टाइट बंद हुआ है। इससे ना इसमें कीड़े मकोड़े जाने का भी डर नहीं रहता है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत काम आएगा। बिना किसी खर्चे के हमने एक बना लिया है कंटेनर, जो कि बहुत ही अच्छा दिख रहा है और साथ ही में यूज़ करने में भी बहुत ही आसान है। और यहाँ पे हमारे जो नेक्स्ट यूज़ है, इसके लिए मैंने एक प्लास्टिक की बोतल ली है, उसका ढक्कन लगा होना चाहिए और इसके ऊपर हम कोई भी नुकीली चीज़ को गर्म करके कुछ छेद बनाएंगे।
और ऐसे नए नए वीडियोस के लिए चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर आपको पॉलीथीन के कैरी बैग के कुछ अलग अलग यूज़ देखने हैं, रीयूज़ देखने हैं, तो आप चैनल पे विजिट ज़रूर कीजिए। बहुत ही यूज़फुल वीडियो है और बहुत सारा आपने उसको ढेर सारा प्यार भी दिया है, पर अभी तक नहीं देखा तो देख सकते हो। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से छोटे बड़े छेद हमें करने हैं, बहुत सारे छेद बना लीजिए। इसके बाद पानी भर के आप इसे स्प्रे बॉटल की तरह यूज़ कर सकते हो। बहुत अलग अलग यूज़ है। यहाँ पे मैं प्लांट के लिए इसे पानी डालने के लिए यूज़ करती हूँ। आप चाहो तो किसी भी तरह इसे यूज़ कर सकते हो। ज़रूर ट्राई कीजिए। बिना किसी खर्चे के घर में पुरानी बॉटल से हमने बना ली है एक स्प्रे बॉटल। और यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट यूज़ है उसके लिए यहाँ पे हमें चाहिए बॉटल के कुछ ढक्कन। घर में ढेर सारे काम होते हैं जिसे हम जल्दबाजी में करते हैं और चोट लगने का भी डर रहता है। खासकर गैस स्टोव के ऊपर हम कुछ काम कर रहे हैं, जैसे कोई भगोना रखा है, पतीला रखा है, उसमें कुछ हम डाल के चला रहे हैं तो आप देखना वो गिरने का भी डर रहता है, क्योंकि गैस स्टोव ना बहुत ज़्यादा फिसलने लगता है या फिर इसके जो पैर होते हैं ना बहुत ज़्यादा चिपचिपे गंदे हो जाते हैं। इसके लिए आप यहाँ पे ढक्कन का यूज़ कीजिए। एक तो ये बहुत ही आराम से एक जगह स्टिक रहेगा, साथ ही में ये जो ढक्कन है ना वो गंदे होने के बाद चेंज आप कर सकते हो, आपको बार बार इसके पैर साफ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्रिक पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए देखते हैं हमारे नेक्स्ट प्लास्टिक बॉटल का यूज़। तो यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक बॉटल का नीचे वाला हिस्सा लिया, इसके हम दो अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें इस कट लगाने या फिर आप यहाँ पे ना छेद भी बना सकते हो बड़े बड़े। और इसे पहला यूज़ तो ये देखिए, कई बार हम जो बर्तन का साबुन होता है या फिर मांजने की ये जो स्क्रबर होते हैं यहाँ पे ही रख देते हैं, जिससे कि सफ़ेद निशान पड़ जाते हैं। तो इसके लिए आप इसके ऊपर ये स्क्रबर रख दीजिए, जिससे कि इसमें से पानी निकल जाएगा और आपके नीचे वाले हिस्से में बिल्कुल भी दाग नहीं पड़ेंगे। और साथ ही में यहाँ पे जो झूठा खाना होता है या फिर कुछ भी खाने के पार्टिकल्स होते हैं ना, वो सिंक में जाके सिंक ब्लॉक कर देते हैं। पर इस तरीके से आप बड़ी बॉटल का यूज़ करके यहाँ पे इसे छान के बिल्कुल इसे अलग कर सकते हो, जिससे कि आपका सिंक बिल्कुल भी ब्लॉक नहीं होगा और साथ ही में आपके बर्तन बहुत ही जल्दी साफ होंगे। और यहाँ पे हमारा प्लास्टिक बॉटल का नेक्स्ट यूज़ है, जो कि आप सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो देखिए ये ऊपर वाला हिस्सा यहाँ पे हमें बोतल का चाहिए और यहाँ पे हमें चाहिए वाइपर की एक डंडी। तो यहाँ पे मेरे पास वाइपर की पुरानी डंडी है, चाहो तो आप कोई भी पाइप ले सकते हो। और यहाँ पे एक पुराना कपड़ा लेना है, कपड़े के सेंटर में इस तरीके से डंडी को रख दीजिए। अब देखिए हमें क्या करना है, ये जो हमने प्लास्टिक बोतल का हिस्सा निकाला है ना, वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे हमें फिट करना है। आराम से आप इसे फिट कर सकते हो, इसी साइज़ का ये होता है। छोटी बड़ी बॉटल भी यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। तो देखिए कई बार ऐसा होता है ना, हमारे कमर में दर्द होता है या फिर प्रेगनेंसी है, घुटने का दर्द है, या फिर पोछा लगाने का मन नहीं है, बारिश के मौसम में इधर उधर पैर गंदे हो जाते हैं या फिर पानी आ जाता है, तो उसके लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे कैसे ये गंदगी को बहुत ही आराम से साफ कर देगा। आपका रोज का पोछा लगाने का काम इससे आसान होने वाला है और ये बिल्कुल भी नहीं निकलता है, बहुत ही आराम से फिट हो जाता है। आप जब निकालोगे तभी निकलेगा। कपड़ा साफ करके दोबारा आप इसके ऊपर लगा सकते हो। अभी मैं कपड़े को गीला करके भी आपको पूरे घर में पोछा लगा के भी दिखाने वाली हूँ।
जिससे कि आप देखोगे बहुत ही आराम से आपका pocha लगाने का काम खत्म हो जाएगा। अगर आप बैठ के pocha लगाना पसंद करते हो तो ज़रूर लगाइए, पर जिनको नहीं पसंद है या फिर कोई इमरजेंसी है तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा साबित होने वाला है। हल्का फुल्का कहीं भी आपको गंदा दिखे तो आराम से इसे साफ़ कर सकते हो। पूरा घर का भी pocha बहुत ही जल्दी आसानी से हो जाएगा। दीवारें साफ़ करने के लिए, जाले निकालने के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हो। बहुत ही आराम से इसके ऊपर ये फिट हो जाता है। ये है प्लास्टिक बोतल का कमाल, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। एज की वजह से कोई जैसे pocha नहीं लगा पाता है तो उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। ना आपको यहाँ पे कोई कट लगाना है, ना ही सिलाई करनी है, बस एक ढक्कन का यूज़ करके आप इस तरीके से इसे बना सकते हो। और यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्लास्टिक बोतल का यूज़ है। इसके लिए मैंने एक प्लास्टिक की बोतल ली है और इसका नीचे वाला हिस्सा हमें निकालना है। आप देखिए इसका तो यूज़ हमने कैसे करना है वो तो ज़रूर बताया है, आप अलग-अलग तरीके से भी इसका यूज़ कर सकते हो। आप देखिए ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, यहाँ पे हमें कट लगाने हैं। यहाँ पे आप कोई भी कोल्ड ड्रिंक की थोड़ी मोटी वाली बॉटल लेते हो ना तो और भी अच्छा है, क्योंकि वो बहुत मजबूत होती है, टाइट होती है तो और अच्छे से काम करेगी। तो यहाँ पे हमें इसे आप पतला भी काट सकते हो, मोटा भी रख सकते हो, आपके हिसाब से आप इसे कट कर लीजिए। और हाँ, आप प्लास्टिक बोतल का किस तरीके से यूज़ करते हो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मुझे भी कुछ सीखने को अलग मिले। और ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है और ये बिल्कुल तैयार है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे हमें चाहिए वाइपर की डंडी, जो कि बहुत ही आराम से आपके घर में भी मिल जाएगी। और जैसे प्लास्टिक का पाइप भी होता है ना, वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। जितनी लंबी हो सके उतनी ले लीजिए तो और अच्छा है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमें यहाँ पे लगानी है ये प्लास्टिक की बोतल। अब ये कैसे काम करता है चलिए देखते हैं। कई बार ऐसा होता है ना, घर की सफाई करनी होती है, जाले निकालने होते हैं, तो हमें टेबल या फिर चेयर का यूज़ करना पड़ता है, जिससे कि गिरने का भी डर रहता है। पर आप इस तरीके से फर्श पे खड़े होके बहुत ही आराम से घर की दीवारें साफ कर सकते हो, जाले निकाल सकते हो और ये काम जल्दी भी होगा और आसानी से होगा बिना किसी हेल्प के। ये है प्लास्टिक बोतल का कमाल, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। और इसे आपको बार-बार बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बना के आप इसका कभी भी यूज़ कर सकते हो। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सा प्लास्टिक बोतल का यूज़ अच्छा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसे यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि मैं आपके लिए वो वीडियो जल्दी से जल्दी लेके आऊँ। और हाँ, पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।